तूस्ट निफिशर फ्रेंस फ्रों ट्रेंटिंग्टेंग आज 14 जन जन वरी 2020 तूज़्ड़ है सुबहे के साथ बच कर 55 मिनिट्स हो रहे नया वीक शुरू हो रहा है, दूसरा ट्रेडिंग सेशन है इस वीक का, लास्ट वीक हमने देखा यूएस और इरान के बीच में जो टेंशन चल रहे थे, उसकी जैसे खबरे आ रहे थे, उसके मुदाबिक इंडियन मार्केट्स में वो मुमेंट देखने को मिल रहे थे, काफ 50 इंडेक्स ने फिर से बाउंस बैक किया, एक जबरदस और नए हाई इस क्रियेट कर रहे है, वैसे देखा जाए तो अभी बजेट आने वाल है, नेक्स्ट मंथ, 1st February को, तो इसके पहले जो इलेक्ट्रोनिक मीडिया में बजेट के खिलब खबरे आ रही है, बजेट के बा और चैना के बीच में जो ट्रेड वार चल रहा था, उसका हल निकल आया है, दोनों देश ट्रेड आगरिमेंट को साइन करने वाले है, तो काफी सारी पॉजिटिव चीज़े भी हो रही है, तो आज के रिफ्टी में इंट्राडे लेवल हो सकते हैं, उसको आइडेंटिफा करेंगे, लेकिन उससे पहले ग्लोबल मार्केट्स के हालाद देख लेते हैं, कल यूएस मार्केट्स में अगर आप देखें तो नास्डाक जबरदस तेजी के साथ बंद हुआ, यूरोपियन मार्केट्स भी देखें, तो लंडन मार्केट तेजी के साथ बंद हुआ, हाला तो 33 पॉइंट की समय बढ़त दिखा रहा है तो चलते हैं निफ्टी के चार्ट के उपर वीकली चार्ट से शुरू करेंगे लेकिन उससे पहले कल इंफ्लेशन का डेटा है था इंफ्लेशन 7.35% बढ़ गया है जो कि लास्ट 5 येर्स में यह सबसे हाई इंफ्लेशन रहा है तो थोड़ी सी दिक्कत है लेकिन बजेट के पहले एक अपसाइड मूव हमें देखने को मिल रहा है तो चार्ट क्या कहता है कहां पर आज के लिए इंट्राडे लेवल्स हो सकते उसको आइडेंटिफाइ करेंगे यह निफ्टी इंडेक्स का विकली चार्ट विकली और जैसे युएस और इरान के बीच में खबर आ रहे थी टेंशन बढ़ रहा था तो यहां से एक जबर्दस पॉल देखने को मिला आला कि इसका जो 23.6% का यह जो लेवल है 11,910 इसी के पास यह 20 ए में भी आ रहा था तो यहां पर एक सपोर्ट बन रहा था तो जैसे के पास उसको ब्रेक करने के बाद कल हफते के पहले दिन फिर से निफ्टी ने एक नया हाई क्रियेट किया तो इस समय निफ्टी इंडेक्स अंचार्टेड टेरिटरी में चला गया तो अभी आने वाले लेवल को प्रोजेक्ट करने के लिए जैसे कि हमने पास्ट में यहां पर फिबोनासी एक्स्टेंशन टूल को यूज किया था तो हम यहां पर फिर से एक बार वो ड्रॉकर करके देख सकते हैं अभी फिफ्टी परसेंट का यह जो लेवल है ट्वेल ताउजन थी सिक्स्टी सिक्स के पास आ रहा है यानि अल्मॉस्ट थी फिफिटी के पास तो हमारा नेक्स इस वर्टी लेवल के पास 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 में कभी नहीं आया था तो अबी नीचे जाते वाग्त फिर से जो पर 12,290 एक रडिस्टेंस का काम कर रहा था वह फिर सपोर्ट का काम यहां पर कर सकता है तो फिर्स सपोर्ट होगा 12,290 के पास 12,240 के पास और यहां से अ हमारा नेक्स सपोर्ट का काम कर सकता है तो यहां पर इस समय 12,350 फर्स तर्गेट होगा अगर टूर्स नौर की तरफ निफ्टी बढ़ता है तो यह वीकली चार्ट का सीनरियो चलते हैं डेली चार्ट में डेली चार्ट को अगर आप ध्यान से देखे तो यहां पर यह जो फ्राइड को यह जो कैंडल बना था यह स्पिनिंग टॉब जैसा कैंडल स्टिक बना था हला कि यह पैटन कंप्लीट नहीं था सिर्फ सिगनल था लेकिन कल मंडे को देखे तो इसके हाई को ब्रेक करके और ए इस ने इस लेवल को ब्रेक करके इसके ऊपर एक बुलिश केंडल स्टिक आपर बना दिया कल इंफलेशन का एक न्यूज आया था काफी इंफलेशन बड़ा है लेकिन जो प्री बजेट रैली के जो खबर है इसके मुताबिक एक पॉजिटिव होप मार्केट में दिखाई दे रहा है अगर यह 290 के लेवल के नीचे अगर यह क्लोज होता है और एक बीरिश केंडल स्टिक बनती है तो यहां से चोटा करेक्शन आते हुए हमें निफ्टी इंडेक्स में दिखाई दे सकता है यह इस पिरिंग टॉप जैसे कैंडल स्टिक था जैसे कि आप यहां पर देख रहें यह यह वाला फिर इसके बाद यह और नेक्स डे यहां पर एक बीरिश कैंडल स्टिक बनता है तो यह पैटन कम्प्लीट होता है हाला कि अभी सिर्फ यह पर एक कैंडल स्टिक बनाता लेकिन यह जो इस ने इसका हाइप ब्रेक करके बुलिश कैंडल स्टिक बनाया है तो तेजी की उम्मीद यहां से अमें ज्यादा कर सकते हैं तो डेली चार्ट और वीकली चार्ट के शाव से काफ़ी बुलिश्ट इससमय neft своих Freaks में बना हुआ है चलते हैंrif के 60 और ओंदिक यह पर देखने मिल राथा एक साइडवेश पैटन यहां पर देखने को मिल गा था तो अगर निफ्ति इंडेक्स कल का अगर यह हाइब करता है यानि 12,339 के ऊपर 12,338 के ऊपर अगर यह सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाई पोजिशन बना सकते हैं इसका हम कलर चेंज कर देते हैं और इसे लिग देते हैं यह हमरों का ब्रेक आउट लेवल इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाई पोजिशन बना सकते हैं और तभी हमारा फिर्स टारगेट होगा 12,349 जो की पिवट पॉइंट का आरवन का लेवल है इस समय तो यह होगा हमारा फिर्स टारगेट होगा 12,369 अगर गैप अप उपन होता है और पिवट पॉइंट का यह जो आरवन का लेवल है इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो ही यहां से हम इंट्राडे के लिए बाई कर सकते हैं और तभी हमारा फिर्स टारगेट होगा 12,369 त अधर्वाइस फर्स जो हमारा यह ब्रेक आउट लेवल है यह ब्रेक होता है तो यह इंट्राडे के लिए यहां पर बाई करना है तो दो कंडिशन से बुलिश कंडिशन और अगर यह टूर्ड साउथ की तरफ मुव करता है तो यहां पर यह जो कल का एक स्लगिश पैटन था इसका जो लूवर बैंड था यार्नि कल का लो 12286 इसे अगर यह ब्रेक करता है तो इसे भी मार्क कर देते है यह हम अर्गा ब्रेकडाउं यह उदें सेंघ चिक्ट क dewल Community इसे हम लिख देता है यह हमारा वोगा breakdown लेवर ऑर इसके नीचे अगर निटी इंदेब्स चला जाता है तो आमारा 12271 यह लोगा 110 में की निवाइब्स व्मेशल चीप्रेत है दो तो यह आज के लिए निफ्टी के इंट्राडे लेवल्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इट लाइक बटन शेयर करें कमेंट करें आपके दोस्तों के साथ इस यूटुब चैनल को जरू शेयर किजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें So thank you very much and happy trading